सब्सक्राइब किजिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाईए और उसे दिबाने के बाद बैल आइकन के बटन को दबाईए ताकि आने वाले नए वीडियोज के अपडेट्स आपको रेगुलर्ली मिलती रहे दोस्तों कहते हैं कि साधी सुधा जिन्दगी में पती और पत्नी को एक दूसरे की सारी बाते और सुख दुख एक दूसरे के साथ सेर करने चाहिए और ऐसा करना सही भी होता है इससे सांसारिक जिवन सुख में हो जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि अकसर पत्निया ये पाँच बाते अपने पती से हमेशा चुपाती है और अपने पती के साथ सेर करना वो उचित नहीं समगती है तो आईए जानते हैं कौन सी है वो पांच बाते जो ज़्याद़तर पत्निया अपने पती से चुपाती है पहली बात पुराना प्रेम पुरुष की तरह हर स्थ्री के जीवन में कोई न कोई जरूर आता है उन्हें भी पती के जीवन में आने से पहले किसी न किसी पूरुष से प्रेम हो जाता है लेकिन वो ये बात किसी से जाहिर करना सही नहीं समगती कोई भी स्त्री अपने पती को अपने क्रश के बारे में नहीं बता दी क्योंकि उन्हें इस बात का डर रहता है कि इसकी वज़े से उनके वहवाईक जीवन में कोई बादा उत्पन हो सकती है दूसरी बात है मन की इच्छा पती-पत्नी के बीच हमेशा किसी न किसी बात को लेकर सहमती नहीं बन पाती और ऐसे समय में दोनों में से किसी एक को पीछे हटना पड़ता है ऐसे समय में ज्यादतर पत्निया हा में हा मिलाकर पती की इच्छा का स्विकार कर लेती है जबकि वो उस फैसले के लिए दिल से तयार नहीं होती तीसरी बात है बीमारी ज्यादतर स्त्रिया अपनी बिमारी या कोई सरीर की पीडा के बारे में पती को नहीं बताती है, ऐसा करने के बीछे उनके पास वजब भी होती है, ये सोचती है कि छोटी-छोटी बात के कारण पती को परेशा नहीं करना चाहिए, जिसकी वज़र से उनके पती को तनाव हो सकता है, चोटी बात है पैसे, ज्यादातर मेलाए, कुछ पैसे पती को बिना बताए, छुपा कर रख लेती है, और इसकी जानकारी अपने पती को नहीं देती, उनका समझना ये होता है कि बविश्य में इन पैसों की जरूरत पढ़ सकती है, और ऐसे समय में वो पती को य अपनी सहलियों के साथ ज्यादातर राज सेर करती है, लेकिन वो अपने पती को कभी नहीं बताती है, कि उन्होंने अपनी सहलियों को ये बाते बताई है, ये वो हमेशा ही अपने पती से छुपाती है, दोस्तों, तो ये थी वो पाँच बाते, जो स्त्रिया अपने पती से हमेशा चुपाती है अगर आप भी कोई और बात चुपाती है तो कॉमेंट बॉक्स में अवश्य लिखे